नमस्कार, Bk Business Idea चैनल में आपका स्वागत है। यह वीडियो सीरीज का दूसरा पार्ट है। कल हमने यह साबुन बनाया था और आज एक दिन बाद यह जम कर टाइट हो गया है, तो इसे हम चेक करेंगे। चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन घंटी दबा दें, जिससे कोई भी video बने आपके पास तुरंत पहुंच सके। अगर आपने इसका पहला पार्ट नहीं देखा है तो देख लीजिए, तभी आपको समझ में आएगा यह साबुन कैसे बना है। अब इस साबुन को सांचे से निकालते हैं और देखते हैं कैसा साबुन बना है। यह देखिए बहुत कड़ा हो गया है। अभी एक दिन हुआ और एक दिन में यह इतना ज़्यादा कड़ा हो गया। तो अगर इसे दो से तीन दिन तक रखा जाए तो यह बहुत बढ़िया कड़ा हो जाएगा और यह साबुन आप घर पर बना सकते हैं बहुत ही आसानी से और इसका बिजनेस भी कर सकते हैं। अब इसके लिए आपको रॉ मटेरियल मैंने कल नहीं बताया था, क्योंकि मैं भी इसका एक प्रैक्टिकल किया था, लेकिन यह बहुत बढ़िया साबुन जमा है। देखिए यह साबुन बहुत ही बढ़िया और बहुत ही कड़ा बनकर तैयार हो गया है। यह साबुन आप जब बनाएंगे, यूज करेंगे तो आपको समझ में आएगा यह जल्दी गलेगा भी नहीं और इसका झाग भी भरपूर मात्रा में देगा। देखिए यह साबुन बहुत बढ़िया बना है, तो आप एक बार घर पर ज़रूर इसे बनाइएगा और कमेंट में बताइएगा कि आपका साबुन कैसा बना है। आप इसे अलग-अलग इसका डाई बना सकते हैं सांचा, और उसमें आप इस साबुन को जमा सकते हैं। देखिए कितना बढ़िया यह साबुन जमा है। देखिए इस तरीके से आप साबुन यह बनाएंगे तो यह बहुत बढ़िया साबुन बनेगा। और देखिए कितना कड़ा है यह, देखिए दबाने पर यह थोड़ा सा भी दब नहीं रहा है। और इसे अगर तोड़ा जाए तो देखिए पूरी ताकत लगाने के बाद में भी यह जल्दी टूटता नहीं है। देखिए बहुत ज़्यादा ताकत लगाने के बाद में यह टूटा है और अभी यह एक दिन हुआ है। और इस साबुन को आप यूज करेंगे एक महीने बाद, तीस दिन बाद, तब तक यह साबुन बहुत बढ़िया बनकर तैयार हो जाएगा। जमने के लिए यह तो एक दिन में ही जम गया, लेकिन इसे बढ़िया जमने के लिए दो से तीन दिन का समय चाहिए। और आप अगर इसे यूज करेंगे एक महीने बाद तो यह बहुत बढ़िया साबुन न्यूट्रलाइज हो जाता है। तो अब हम इसे थोड़ा हम चेक करेंगे जिससे इसका जो झाग होता है वो हमें पता चल सके कि इसका झाग कैसा है। तो चलिए चेक करते हैं। देखिए कितना बढ़िया यह झाग दे रहा है, देखिए कितना बढ़िया। और यह साबुन जल्दी गलेगा भी नहीं। देखिए कितना बढ़िया यह झाग है और यह आपके हाथों को नुकसान भी नहीं पहुंचाएगा, क्योंकि यह साबुन बहुत बढ़िया बना है। देखिए देखिए कितना बढ़िया यह झाग दे रहा है और यह जल्दी गलेगा नहीं। तो अगर आपको कुछ भी पूछना तो आप कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। और इस साबुन का आप बिजनेस भी कर सकते हैं और घर पर यूज के लिए आप बना सकते हैं। अब इसका आपको रॉ मटेरियल मैं बता दे रहा हूँ कैसे आपको बनाना है।
इस साबुन को बनाने के लिए रॉ मटेरियल पहला डालडा, पाम ऑयल या कोकोनट ऑयल। आप इसमें से एक ऑयल यूज करेंगे। अगर आपको बढ़िया क्वालिटी बनाना है तो आप कोकोनट ऑयल यूज करें। दूसरा हो गया कास्टिक सोडा। एक के जी आपको ऑयल लेना है और 250 ग्राम कास्टिक सोडा, एक के जी वाटर, 200 ग्राम मैदा बाइंडर बनाने के लिए। समझ में आ गया? अब इसे आपको बनाना कैसे है। आपने यह सब रॉ मटेरियल ले लिया। अब इसमें से आपको कास्टिक सोडा 250 ग्राम लिए हैं तो 50 ग्राम आपको निकाल लेना है बाइंडर बनाने के लिए। और वाटर आपने एक के जी लिया है तो उसमें से आपको 300 ग्राम वाटर निकाल लेना है। यह रॉ मटेरियल आपका बाइंडर बनाने के लिए हो गया। समझ में आ गया? जैसे 200 ग्राम आपने मैदा लिया है, 50 ग्राम कास्टिक सोडा और 300 ग्राम वाटर, इसे आपको मिला लेना है तो ये आपका बाइंडर बनकर तैयार हो गया। और जो रॉ मटेरियल आपके पास बचा है उससे आप साबुन बनाएंगे। जैसे मैंने इस video के पहले पार्ट में बनाया है साबुन, उसी तरह से आपको साबुन बना लेना है। video पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन घंटी दबा दे, जिससे कोई भी video बने आपके पास तुरंत पहुंच सके। video देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।